सबसे पहले आप देखिए जो डील होती हुई दिखी थी वेरॉक लाइटिंग सिस्टम ये इन्होंने बेचा है और अमेरिका और यूरोप का जो फोर व्हीलर लाइटिंग कारोबार है उसको कुल 4800 करोड़ रुपए में ये ट्रांजैक्शन इन्होंने पूरा किया है। इनफैक्ट यहाँ पर अगर आप देखें तो जो एशिया का फोर व्हीलर लाइटिंग कारोबार है वो इन्होंने रिटेन किया है और कंपनी का जो फोकस है वो हाई ग्रोथ मार्केट जैसे भारत और चाइना, इनफैक्ट आप पूरा एशिया ही कह सकते हैं, वहाँ पर इनका बनता हुआ नजर आ रहा है और ग्लोबल स्तर पर अब टू व्हीलर सेक्टर पर इनका फोकस है। तो ऐसे कुछ रैशनल्स दिए थे इन्होंने इस डील को लेकर कंपनी की तरफ से, तो ये है डील,
हम्म तो अच्छा ये जो फ्रांस की कंपनी को इन्होंने बेचा और डील से चार हज़ार आठ सौ करोड़।
ये तो डील हो गई। चार हजार आठ सौ सिक्सटी मिलियन यूरोज है अराउंड अबाउट, तो आप कह सकते हैं मतलब साठ करोड़ यूरो।
हम्म और मार्केट कैप कितना होगा कंपनी का? करीबन छः हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, चार हज़ार आठ सौ करोड़ का।
मार्केट कैप करीबन छह साढ़े छह हजार करोड़ रुपए का।
ठीक है, तो ये तो डील होगी। अब उसके बाद कॉन कॉल में मैनेजमेंट ने क्या कहा है जो सोमवार शाम हुई थी, राइट?
हाँ, सोमवार शाम को हुई थी कॉन कॉल जो मैनेजमेंट ने कहा था, तो उन्होंने भी उस टाइम पे भी सिमिलर ये साउंड करते हुए नजर आए थे जैसा कि उन्होंने रैशनल दिया था और आगे चलकर इनकी जो डेट है वो भी सिग्निफिकेंटली रिड्यूस होती हुई नजर आएगी, क्योंकि इस डील से जो प्रोसीड्स आएंगी वो इनकी कंपनी को फ़ायदा देगी। इनकी डेट और फर्दर रिड्यूस करने में करीबन छब्बीस सौ करोड़ रुपए की इनकी डेट है, इसके पहले इकतीस सौ करोड़ रुपए की थी, तो वो रिड्यूस हुई है और फर्दर रिडक्शन के लिए यहाँ पर कंपनी ने ये चीज़ कही थी। बट इंटरेस्टिंगली अनिल सर, यहाँ पर अगर आप देखें तो सिटी की कॉन्ट्रा रिपोर्ट यहाँ पर आती हुई नजर आ रही है, जहां पर ये कह रहे हैं कि ये जो उन्होंने वीएलएस कारोबार बेचा है, अब आप देखिए यहाँ पर मैं प्री और पोस्ट डाइवेस्टमेंट की वैल्यू देख रहा था, जहां पर इनकी जो रेवेन्यूज है वो आधी होती हुई दिख रही है, यानी कि 40 से 45 परसेंट जो इन्होंने कारोबार बेचा है ना उसका ये रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करते थे। एंड ग्लोबली अगर आप वीएलएस में जो पैसेंजर व्हीकल का लाइटिंग सिस्टम है, ग्लोबल लाइटिंग सिस्टम, उसमें वैरॉक का ऑलमोस्ट साढ़े पाँच परसेंट मार्केट शेयर था ट्वेंटी ट्वेंटी में। तो वो एक रीज़न है। और ये कह रहे हैं कि आगे चलकर इनकी कंसंट्रेशन रिस्क काफ़ी बढ़ जाएगी, क्योंकि इनकी भारतीय कारोबार जो है, मतलब भारत में जो टू व्हीलर कारोबार है उस पर इनका फोकस रहेगा, चाइना एशिया पर इनका फोकस है इस चीज़ पे, और इलेक्ट्रॉनिक्स पर इनका बड़ा फोकस रहेगा।
एक कोटक की रिपोर्ट में बाद में आता हूँ। पहली चीज़ तो ये कि मैनेजमेंट के कॉन कॉल के बाद कुछ कंफ्यूजन है क्या कि मतलब इस पैसे का इस्तेमाल कैसे करेंगे चार हज़ार आठ सौ?
नहीं, ऐसा कोई कंफ्यूजन मुझे तो नहीं दिखा सर, कोई।
अच्छा, कि मतलब चार हज़ार आठ सौ करोड़ से पहले डेट कम करेंगे।
हाँ, तो ऐसी कुछ कंफ्यूजन नहीं है कॉनकॉल के थ्रू, तो कोई डिटेल्स में कंफ्यूजन नहीं है।
अच्छा, और बचे हुए पैसे का डेट डेट देने के?
हाँ, तो बचे हुए पैसे का और वीएलएस इनका जो कारोबार है ना वो भी पिछले कुछ क्वार्टर से लॉस इनकर कर रहा था, तो उस लॉस की भरपाई करने में भी इस प्रोसीड्स का इस्तेमाल होगा।
ओके, और कोटक कह रहा है कि दो सौ दस का टारगेट।
कोटक नहीं, सिटी सर
सिटी, माफ कीजिएगा, सिटी, सॉरी, हाँ, वो कोटक की खबर नीचे चल रही थी, कोटक नीचे निकल गया। तो सिटी ये कह रहा है कि दो सौ दस का टारगेट रखें, क्योंकि जो बचा हुआ बिजनेस वो एक पर्टिकुलर पोर्टफोलियो पे ही फोकस करेगा और इंडिया बिजनेस ही रह जाएगा, बाहर का बिजनेस बिक गया है इसलिए।
कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा। हाँ हाँ,
इंडिया और आसपास के थोड़े देशों का, बट बाकी ये जो यूरोप और अमेरिका है वो निकाल लिया।
और ईवी कंपोनेंट पर जिस पे इनका काफी बड़ा फोकस है आगे चलकर, तो उसकी अपॉर्चुनिटी साइज अभी पता नहीं लग पा रही है, तो वो एक थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि डार्क एरिया बना हुआ है, जब तक उसकी क्लैरिटी नहीं आ जाती कि कितना बड़ा मार्केट है उसको लेकर, तो वो अपॉर्चुनिटी जो है वो फैक्टर इन नहीं कर पा रहे।
हम्म। हम्म। अच्छा, आगे आगे के बिजनेस को लेकर लोग अभी अंदाजा लगा रहे हैं।
करेक्ट।
आई थिंक सिटी का वही वही कहना है कि जो एग्जिस्टिंग कारोबार है उससे कितनी ग्रोथ आएगी उस पर सिटी ने सवाल उठाए। जो अब बेच दिया वो तो खैर अब बेच रहे हैं ये।
चलो बढ़िया है। तो इन जो सारे सवाल हैं और जो स्टॉक नीचे है इतनी बढ़िया डील होने के बावजूद तो मैनेजमेंट को हम भी कोशिश कर रहे हैं, हमने सोमवार को भी कोशिश की थी कि उनसे बात की जाए और उनको हमने आमंत्रित भी किया है कि भाई आइए बात करिए, बताइए आपके क्या प्लान है ताकि आपके निवेशक एक सही डिसीजन ले पाएँ।
बिल्कुल।
आज भी हम कोशिश कर रहे हैं, लेट्स सी मैनेजमेंट मुलाकात करता है तो बहुत अच्छी बात है। रहा सवाल जहाँ तक स्टॉक का है, वैसे देखा जाए तो on the face of it ऐसी कोई दिक्कत नहीं दिख रही, क्योंकि एक एक केस हिंदुजा ग्लोबल का था जहाँ पर कंपनी ने बड़ा बिजनेस बेचा और बड़ा बिजनेस बेचने के बाद पता नहीं कि उस पैसे का इस्तेमाल कहाँ और कैसे करेंगे। एक केस मैजेस्को का था जहाँ पर उन्होंने बेचा और तुरंत बता दिया कि अब यहाँ पर भी ये तो कह रहे हैं कि जो पैसा आ रहा है उससे डेट कम करेंगे, जितना भी डेट है खत्म करेंगे और
हम्म। क्लियरली बोल दिया था। हम्म। डेट बोला है, लिक्विडिटी बढ़ाए रखेंगे और डिविडेंड भी देंगे।
डिविडेंड भी देंगे।
अब वो रेगुलरली देते हैं या वन टाइम स्पेशल देखें वो देखना पड़ेगा।
तो वो पैसे के इस्तेमाल को लेकर उतना कंफ्यूजन नहीं है, वो ऐसा नहीं कि नहीं करेंगे, लेकिन उसके बावजूद स्टॉक अगर नीचे है सिटी की रिपोर्ट की वजह से भी हो सकता है या फिर लोग मैनेजमेंट से कुछ और ज़्यादा सुनना समझना चाहते हैं। तो जहाँ तक लोगों की सलाह के सवाल है, हमने स्टॉक साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास रिकम किया था।
यस सर, थ्री फोर्टी एट को साल की शुरुआत।
तो, तो आपके पास दो ऑप्शन है, एक साढ़े तीन सौ के आसपास हमने साल की शुरुआत में रिकमेंड किया था, अभी भी पचास।